Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम लोग पढ़ेंगे class 4 English unit 4 why chapter का Question-Answer। तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। तो इससे पहले मैंने आपको चैप्टर बता दिया है, तो आज Question-Answer बताऊंगी। तो देखिए इसमें फर्स्ट क्वेश्चन क्या है कि name a few things that sink. आपको कुछ चीज़ों का नाम बताना है जो कि सिंक होता है, यानी कि डूब जाता है। Some things that sink are lead, marble and stone. तो ये सारी चीज़ें डूब जाती है, ठीक है। List the questions that the little boy ask. अब आपको, अ, क्वेश्चन बताना है, यानी कि लिस्ट बनाना है जो कि वो जो लिटिल बॉय होता है ना वो पूछता है। तो कौन-कौन सा क्वेश्चन पूछता है? तो why do lead and marble sink, ठीक है। सेकेंड क्वेश्चन पूछता है कि why does sun shine, why does wind blow, ठीक है। तो लीड एंड मार्बल्स क्यों डूब जाते हैं और, अ, सन शाइन क्यों करता है और विंड क्यों ब्लो होता है, हवा क्यों बहती है, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चंस पूछता है, ठीक है। What sort of a boy is described in the poem. अब इसमें पूछा जा रहा है कि इस पोएम में बॉयज, बॉय के बारे में क्या बताया गया है, ठीक है, और क्या डिस्क्राइब किया गया है। तो वो क्यूरियस बॉय था, ठीक है, बहुत ही जिज्ञासु लड़का था वो, ठीक है। उसे जानने की बहुत ज़्यादा इच्छा होती थी, किसी भी चीज़ के बारे में उसे जानना अच्छा लगता था। Ram is curious little boy. Ram एक क्यूरियस लिटिल बॉय है। He is always asking questions. तो वो हमेशा ही क्वेश्चन करता रहता है, क्वेश्चन पूछता रहता है। One day he came home and asked his grandfather questions like. तो वो एक दिन घर आता है और वो अपने ग्रैंडफादर से क्वेश्चन पूछता है कुछ इस तरह के, ठीक है। तो देखिए क्वेश्चन क्या है कि why can't we look at the sun during solar eclipse. तो हम लोग सोलर एक्लिप्स के दौरान सन को क्यों नहीं देख सकते, ठीक है। जब सूर्य ग्रहण लगता है तो उस समय हम लोग सन को क्यों नहीं देख सकते। तो we can't look at the sun during solar eclipse because it hides itself behind the moon. तो हम लोग इसलिए नहीं देख सकते क्योंकि जो सन होता है ना वो मून के पीछे अपने आप को छिपा लेता है, ठीक है। Why can't we touch the sun. हम लोग सन को क्यों नहीं टच कर सकते। तो आंसर देखिए क्या है कि sun is far away from us, therefore we can't touch the sun. तो सन जो है ना हम लोगों से बहुत ही दूर है, इसलिए टच नहीं कर सकते। Why can't we go out to play in the dark.
अब देखिए इसमें क्वेश्चन कहा जा रहा है कि हम लोग अंधेरे में बाहर खेलने के लिए क्यों नहीं जा सकते। तो आंसर लिखेंगे, देखिए आंसर क्या लिखेंगे कि our eyes can't see anything in the dark, hence we can't play in the dark. तो हमारा जो आईज है ना वो अंधेरे में मतलब कि कुछ भी नहीं दिखता है, इसलिए हम लोग अंधेरे में नहीं खेल सकते। Fill in the blanks with words from the poem which rhyme with the underlined words in the sentences. ठीक है, अब यहाँ पर देखिए आपको क्या करना है, अंडरलाइन करना है। जैसे कि why is the sky so high, do you know the colour of snow, have you found who made the sound, put the glass in the sink after you finish your milk. ठीक है, उसके बाद है कि the spellings of these words are jumbled. तो जो है ना इसमें जो है जम्बल्ड है कुछ वर्ड्स जो है, put them right and make sentences of your own. तो यहाँ पर आपको जो है ना मेक सेंटेंस यानी सेंटेंस बनाना है आपको। ठीक है, जैसे कि यहाँ पर जम्बल्ड है कुछ वर्ड्स जो है, जैसे यहाँ पर दिया गया है डब्ल्यू ओ के एन, तो ये कुछ भी नहीं हुआ, जम्बल्ड है, उल्टा पुल्टा करके लिखा गया है। अब यहाँ इसको आपको सही करके लिखना है, तो क्या बनेगा ये, know, K N O W know. अब इससे आपको एक सेंटेंस बनाना है, तो I know the way to my house. ठीक है, मैं अपने घर जाने का रास्ता जानता हूँ। उसके बाद है ये, तो ये बनेगा स्विम, तो I can swim. Lead, lead is a very substance, ये बनेगा marble, our house has marble flooring. Hill, तो sun sets behind the hills. ठीक है, उसके बाद है कि discuss and write. Why do cats and dogs fight. तो डॉग्स एंड कैट्स जो होते हैं वो फाइट क्यों करते हैं? तो both cats and dogs love milk, क्योंकि दोनों ही मिल्क से लव करते हैं। They usually fight over milk. ठीक है, तो ये लोग ना, अ, ज़्यादातर मिल्क के लिए ही फाइट करते हैं। Also they are fearful of each other and hence fight. तो ये लोग जो होते हैं एक दूसरे से डरते नहीं हैं, इसलिए फाइट करते हैं। Why do we walk across the road not run. तो हम लोग, अ, हम लोगों को रोड पर वॉक करना चाहिए और ना ही, अ, दौड़ना चाहिए। ठीक है, हम लोगों को रोड को क्रॉस करना चाहिए या फिर दौड़ना चाहिए। तो while crossing the road we do not run because running may lead to accidents. तो देखिए क्या होता है, हम लोगों को रोड को क्रॉस करना चाहिए, दौड़ना नहीं चाहिए। ठीक है, क्योंकि अगर हम लोग दौड़ेंगे तो एक्सीडेंट हो सकता है। Instead we walk while, uh, judging the vehicles on the road and, and, uh, thus save ourselves as well as others. ठीक है, तो इस तरह से हम अपने आप को सेव कर सकते हैं। ठीक है, Why do people like ice cream? तो लोग आइसक्रीम क्यों पसंद करते हैं? तो ice cream is a cool dessert. Ice cream क्या होता है? एक कूल डेजर्ट है। It has a good taste, hence people like ice cream. तो ये एक बहुत ही अच्छा टेस्ट होता है जिसे कि लोग पसंद करते हैं। Write down at least two questions using why. तो आपको यहाँ पर ना कम से कम दो क्वेश्चन बनाना है वाई के ऊपर। तो देखिए, why is the sky blue, why do flowers have fragrance. ठीक है, तो स्काई ब्लू क्यों होता है और फूलों में खुशबू क्यों होती है। ठीक है, दो क्वेश्चन बनाना है। और भी आप बहुत सारे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, ठीक है, बना सकते हैं। और अपने घर में जैसे कि, अ, होता है, जैसे कि आपने देखा यहाँ पर मैंने आपको बताया कि जब वो, अ, वो जो है ना अपने क्वेश्चन, क्वेश्चन करता है दादाजी से, राम, राम जो एक क्यूरियस बॉय रहता है वो अपने घर जाता है तो अपने दादाजी से, ग्रैंडफादर से क्वेश्चंस करता है। तो आप भी अपने घर में अपने ग्रैंडफादर से, अपनी ग्रैंड मदर से बहुत सारे क्वेश्चंस पूछ सकते हैं इस तरह के, और आपको ज़रूरी आंसर मिलेगा। ठीक है, तो इस तरह से आप क्वेश्चन पूछिए और, और आपका चैप्टर ये जो क्वेश्चन आंसर है वो कंप्लीट हो चुका है। तो कैसा लगा आपको पढ़ के मुझे ज़रूर बताइए। अच्छा लगा हो मेरा पढ़ाना तो मेरे channel NCERT the mind को लाइक सब्सक्राइब कीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड हर वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.